नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। और आज आपके लिए न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लेकर आया हूं जो कि बिल्कुल फ्रेश है। अभी-अभी पोस्ट ऑफिस की तरफ से दो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट कर दिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपके लिए लेकर आया हूँ। सो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कंप्लीट प्रोसेस, कैसे आप अप्लाई करेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे होगी, फ़ी पेमेंट कैसे करनी है और कौन से लिंक से करनी है, क्या-क्या पोस्ट आउट की गई है। सो पूरी ब्रीफ में बात करेंगे। वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुंच जाए और आप समय रहते उसको अप्लाई कर पाओ। जी हाँ दोस्तों, मैं आपके लिए सबसे पहले लेकर आया हूँ ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन और इसके अलावा और कई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट कर दिए गए हैं जो कि लेटेस्ट ही आउट हुए हैं, जिनको आप हमारी वेबसाइट जो कि W W W dot Glory dot com पर जाके चेक कर सकते हैं और वहाँ से आप अप्लाई भी कर पाएंगे। मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा हर एक चीज़ के बारे में, सो जल्दी से जाइएगा हमारे चैनल पर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन में। सबसे पहले मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा आपने इसके लिए अप्लाई कैसे करना है। तो कंप्लीट प्रोसेस आपको बताऊंगा। सबसे पहला स्टेप जो इनकी वेबसाइट पे आपने जाना है जो कि A P post dot in, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपका कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा जो आप सामने देख पा रहे हैं। सबसे पहला स्टेप होता है रजिस्ट्रेशन का। रजिस्ट्रेशन के लिए जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस जो है वो आ जाएगा। ये इंटरफेस आप देख पा रहे हैं, इसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल जो है वो फिल करनी है, जैसे कि आपका नाम जो कि एज पर टेंथ सर्टिफिकेट है, जो भी आपका नाम है वो आप इसके अंदर फिल कर लेंगे। उसके बाद आपने फा-, फादर का नाम लिखना है आपने, ठीक है जी, जो भी आपके फादर का नेम है वो आप लिख लेंगे। अपना मोबाइल नंबर जो भी आपका कम्युनिकेशन मोबाइल नंबर है और अपना आधार कार्ड नंबर आपने फिल कर लेना है जो भी आपका बनता है। अपनी ईमेल आईडी जो भी है आप वही लिख सकते हैं इसके अंदर। डेट ऑफ बर्थ जो भी आपकी बनती है, अपना जेंडर आपने जो सेलेक्ट करना है, then अपनी कम्युनिटी जो भी आप किस भी कैटेगरी से हैं वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद अगर आप वीके सेक्शन से है वो भी आपने मेंशन करना, सर्टिफिकेट है तो आपको अपलोड करना पड़ेगा और कब तक आपका सर्टिफिकेट वैलिड है। और आप अगर डिसेबिलिटी के साथ हैं तो आपने येस और नो लिखना है और अगर आपके टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है वो लिखना पड़ेगा। सिलेक्ट आपको पीडब्ल्यूडी सब कैटेगरी सिलेक्ट करनी पड़ेगी और सर्कल विच आप जिस सर्कल से पास हुए हैं टेंथ वो आपको लिखना है, ईयर ऑफ पासिंग लिखना है और क्या आप बाइसाइकिल राइड कर सकते हैं वो लिखना है, वेदर आप एम्प्लॉयड हैं या नहीं, येस और नो। और उसके बाद अपने एम्प्लॉय की एनओसी है या नहीं है और ये जो कैप्चा आ रहा है वो यहाँ पर लिख के आपने इसको प्रीव्यू करके सबमिट कर देना है, जो कि आप कंडीशंस पर टिक लगा लेंगे। तो इसमें आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो जनरेट हो जाएगा। Then आपको अपनी फ़ी पेमेंट करनी है जो कि सेकंड स्टेप है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फ़ी पेमेंट का। तो आपको इस पर क्लिक करना है तो आपको पास कुछ ऐसा जो है इंटरफेस सामने आ जाएगा और यहाँ पे आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो पहले हमने जनरेट किया था वो आपने यहाँ पे मेंशन कर देना है। Then अपना आपके अपने आप बाकी डिटेल जो आप देख पा रहे हैं आपके पास सारी की सारी आ जाएंगी, mobile number, name, community, amount. उसके बाद आपने पेमेंट डिटेल जो है ट्रांजैक्शन की है, मेक पेमेंट पे क्लिक करके आप ऑनलाइन अपने debit card, credit card, net banking से पेमेंट कर पाएंगे, जो कि आपको डिटेल्स खुद ही फिल करनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, इसके अंदर उन्होंने मेंशन किया है कि आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करेंगे तो एक परसेंट आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट अलग से लगेगा। सो नेट बैंकिंग का टेन रुपीज़ पर ट्रांजैक्शन आपको लगना है, डेबिट कार्ड का कहीं पर भी कुछ मेंशन नहीं है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसके लिए जो है डेबिट कार्ड ही जो है करिएगा। अब हम बात करते हैं थर्ड स्टेप की, जो कि आपका अप्लाई ऑनलाइन का है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा जो कि ऑनलाइन अप्लाई करने का है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन डिटेल, जो रजिस्ट्रेशन नंबर हमने फर्स्ट जो स्टेप में किया था वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, सर्कल सेलेक्ट करेंगे और सबमिट कर देंगे। नेक्स्ट आपके पास ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको सिंपली अपनी पर्सनल डिटेल जैसे कि आपका नाम, आपका एड्रेस और बाकी डिटेल फिल करनी है। और then आपको जो डॉक्यूमेंट है आपके टेंथ के, आपके ओबीसी या जिस कैटेगरी से है वो सर्टिफिकेट है, आपका रेजिडेंशियल प्रूफ है, वो आपने यहाँ पे अपलोड करना है, प्रेफरेंस चूज़ करनी है और लास्ट में इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, लास्ट में प्रिंट एप्लीकेशन की ऑप्शन आएगी आपके पास, तो आप इसमें एप्लीकेशन को प्रिंट भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके अंदर आपका नेक्स्ट जो है रहता है आपका स्टेप वो रहता है। अब आपको फॉर्म बता देता हूँ, ये जैसे ही आपका प्रिंट हो गया यहाँ से आपका अप्लाई प्रॉपरली हो जाएगा। और इसके बाद हम बात करते हैं जो आपका कैसे आपने इसके अंदर जो जो डिटेल्स हैं वो पढ़ लेते हैं। तो आपकी डिटेल जो है आप देख पा रहे हैं सामने, ये जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है ये ब्रांच पोस्ट मास्टर का आउट किया गया, मतलब बीपीएम का है जो कि आउट किया गया है। और नेक्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की है। थर्ड जो है डाक सेवक की पोस्ट जो है आउट की गई है। सो इसके अंदर अगर हम बात करें आपकी सैलरी की, तो इसमें आपकी जो है बीपीएम के लिए बारह हज़ार से लेके चौदह हज़ार पाँच सौ तक रहेगी। एबीपीएम और डाक सेवक की दस हज़ार से लेके बारह हज़ार तक आपकी सैलरी जो है वो रहने वाली है। अब इसके अंदर बात करते हैं एलिजिबिलिटी मतलब एज लिमिट की। तो अगर आपकी एज 18 साल से लेके 40 साल तक है तो आप एलिजिबल हैं, जो कि अगर आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि सत्ताईस चार दो हज़ार इक्कीस तक बननी चाहिए। जो कि एससी और एसटी कैंडिडेट है उनको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा और ओबीसी के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है और पर्सनल विद डिसेबिलिटी दस साल का है। पर्सनल विद डिसेबिलिटी के लिए पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए तेरह साल का है। पर्सनल विद डिसेबिलिटी एससी के लिए पंद्रह साल का है रिलैक्सेशन। तो कुछ कंडीशन से वो आप पढ़ लीजिएगा। अब अब बात करते हैं एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन की। तो अगर आप टेंथ पास हैं और ट्वेल्थ पास हैं, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। और कंपलसरी मतलब लोकल लैंग्वेज की नॉलेज होना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अब हम बात करते हैं किस किस लोकेशन के लिए ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है।
तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डाउनलोड नोटिफिकेशन में बिहार के लिए 1940 पोस्ट हैं और महाराष्ट्र के लिए 2428 पोस्ट हैं। अगर आपको लोकल लैंग्वेज की नॉलेज है तो आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। जल्दी से जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट आप जाके अप्लाई कर पाएंगे। कोई भी आपको किसी भी तरह की कोई क्वेरी हो या आपको अप्लाई करने में कोई दिक्कत आ रही है, यहाँ पे उनकी ईमेल आईडी और नंबर दिए गए हैं, वहाँ पे आप क्वेरी अपनी कर सकते हैं। लिंक आपके सामने है, अप्लाई कर लीजिए जल्दी से जाके। कोई दिक्कत आए कमेंट ज़रूर से करिएगा। मिलेंगे नए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।